नमस्कार दोस्तों, Global Academy के इस पैनल पर आपका स्वागत है। आज पॉलिटी की ये क्लास रहेगा, जो टॉपिक आज ये रहेगा ये रहेगा स्थानीय शासन, Local Government, यानी कि इसमें एक तो नगर पालिकाएँ और तुम्हारी नगर परिषद जो होते हैं, एक तो इसमें आएँगी नगर पालिकाएँ और एक दूसरे भाग में आती है ग्राम पंचायत है, जिसको तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था पीवी नरसिम्हा राव के द्वारा। अब ये जो स्थानीय शासन है तो कैसे कैसे जो है समिति गठित की गई थी और कौन कौन सी समिति ने कैसे सुझाव दिए थे Local Governments के ऊपर, यानी कि कैसी कैसी व्यवस्था होनी चाहिए। तो आज जो रहेगा Local Government, स्थानीय शासन। अब मेरे हिसाब से तो पॉलिटी आपकी लास्ट चल रही है। तेरी का टॉपिक रहेगा Local Government, स्थानीय शासन।
स्थानीय शासन, Local Government, स्थानीय शासन। दो तरीके का स्थानीय शासन है भारत के अंदर। तो स्थानीय शासन में एक तो हम बात करेंगे ग्राम पंचायत की और दूसरी नगर पालिकाओं की, यानी कि म्युनिसिपैलिटी की। एक तो ग्राम पंचायत की और म्युनिसिपैलिटी की। तो पहली ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत। और दूसरी नगर पालिकाएँ। एक तो ग्राम पंचायत और दूसरी नगर पालिकाएँ। ग्राम पंचायत और दूसरी हैं नगर पालिकाएँ। ग्राम पंचायत, नगर पालिकाएँ, इनके जो भाग आते हैं ये कौन-कौन से भाग में आती हैं? तो ये जो आती है इसका भाग है नौ, भाग नाइन, और जो इसका भाग है वो है नाइन ए। भाग यानी कि अध्याय, ये नाइन में और वो नाइन ए में, नाइन ए। तो भाग नौ, नौ ए। अनुच्छेद, भाई कौन से अनुच्छेद में ये आती हैं?
हाँ जी, तो भाग नाइन नाइन ए ग्राम पंचायत होंगी, यानी कि ये जो राज्यों के अंदर शासन कैसे रहेंगे, तो जो ग्रामीण क्षेत्र होंगे उनके लिए ग्राम पंचायत होंगे, और जो क्षेत्र कस्बे शहरी टाइप होंगे वो नगर पालिकाओं में होंगे। अब इसका पैमाना क्या है शहरी क्षेत्र का और ग्रामीण का, तो उसके आगे अभी बात करेंगे उसके बारे में। तो इसके जो अनुच्छेद हैं, तो ये आती है या आता है आर्टिकल 243 से लेकर के और 243 ओ, ए बी सी डी बारह, A B C D E F G H I J K L M N O, इस तरीके से 243 से लेकर 243 ओ। और इसका जो अनुच्छेद है ये आता है आर्टिकल 243 पी से लेकर पी और 243 जेड जी, 243 पी से लेकर के 243 जेड जी। तो ये इसका अनुच्छेद है और कई बार पूछा गया यार, खूब इंपॉर्टेंट है। भाग, अनुच्छेद और बंटवारा इनका, ठीक है जी, ये हो गया तुम्हारे। इनके कौन से संशोधन से ये ऐड की गई थी। अब करेंगे बात इनका संशोधन। तो इसका जो संशोधन था नगर पंचायतों के लिए संशोधन किया गया था संविधान में तिहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ बानवे, तो ये था तिहत्तरवां संशोधन। तो संशोधन संशोधन था ये तिहत्तरवा उन्नीस सौ बानवे और ये कांग्रेस पार्टी पीवी नरसिम्हा राव ने किया था। तिहत्तरवा संशोधन 1992 और ये जस्ट आगे वाला संशोधन, इसका संशोधन जो था, इसका संशोधन था चौहत्तरवा। उन्नीस सौ बानवे। Congress party. PV Narasimha Rao, prime minister PV Narasimha Rao, दोनों की दोनों में। तो ये जो थी थोड़ी सी बात थी कि भाई इनका कौन से भाग में ये आती हैं और कौन से संशोधन के द्वारा इनको ऐड किया गया था। अब बात करते हैं कि जो ग्राम पंचायत हैं तो जो भारत सरकार के द्वारा समिति गठित की गई थी समय समय पर, तो कौन सी समिति ने स्थानीय शासन के को अच्छा बनाने के लिए जिससे अच्छा विकास हो, तो कैसी कैसी व्यवस्थाएँ दी थी। किसी ने बताया था कि भाई तीन प्रकार की होनी चाहिए, निचले स्तर पर ग्राम पंचायत होनी चाहिए, फिर प्रखंड ब्लॉक लेवल होने चाहिए, फिर जिला होना चाहिए, फिर स्टेट होना चाहिए। किसी ने कुछ बताया था और किसी ने कुछ बताया था। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्राम पंचायत में। पहला ग्राम पंचायत के लिए तो सबसे पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक 2 अक्टूबर प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा नेहरू के द्वारा सामुदायिक के द्वारा के द्वारा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक प्रसार कार्यक्रम। पहला पॉइंट कि जब इनके गठन, भाई ये तो जो मैंने बताया तिहत्तर व चौहत्तर व ये तो कंडीशन मैंने जब की बताई है कि जब इनका गठन हुआ था, तो पहले जब इनका गठन नहीं हुआ था तो क्या-क्या चीजें गठित की गई थी और कैसे कैसे ये निकल करके आई थी। तो सबसे पहली समिति की बात करेंगे जो इसके लिए गठित की गई थी। तो सबसे पहले बलवंत राय मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति। तो सरकार ने सबसे पहले ये कमेटी गठित की थी कि स्थानीय शासन कैसे होने चाहिए, क्या-क्या व्यवस्था होनी चाहिए, किस प्रकार से ग्राम पंचायत होनी चाहिए। तो बलवंत राय मेहता समिति सबसे पहले सरकार के द्वारा ये गठित की गई थी। तो इसका गठन जो हुआ था, तो इसका गठन 16 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को, उन्नीस सौ सत्तावन को। और इसने जो अपनी रिपोर्ट दी थी, अपना प्रतिवेदन, वो उन्नीस सौ सत्तावन में ही दे दिया था। और जब इसने रिपोर्ट दी थी तो रिपोर्ट में इसने क्या कहा था कि भाई कैसी कैसी व्यवस्था होनी चाहिए, लोगों में ज़्यादा से ज़्यादा विकास कैसे हो तो कैसा शासन होना चाहिए। तो इसने बताया था कि जो निचला लेवल है, सबसे नीचे वाले होनी चाहिए ग्राम पंचायत विकास के लिए, और फिर उससे थोड़ा ऊपर लेवल पर होने चाहिए तुम्हारे प्रखंड लेवल, जिनको हम ब्लॉक बोलते हैं। और तीसरा इन्होंने कहा था कि ऊँचे लेवल पर होनी चाहिए जिला पंचायत, सबसे नीचे ग्राम पंचायत, दूसरा प्रखंड लेवल यानी कि ब्लॉक होने चाहिए विकास के लिए, और तीसरे होनी चाहिए जिला पंचायत। तो इसने जब अपनी रिपोर्ट दी थी तो रिपोर्ट में इसने ये बातें बताई थी कि शासन कैसा होना चाहिए विकास के लिए। तो इसने तो इसने कहा था कि सबसे नीचे होनी चाहिए ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत ये निचले लेवल पर विकास करेंगे। और इसने कहा था कि फिर इससे थोड़े ऊँचे लेवल पर रहेंगे प्रखंड, प्रखंड इनको बोलते हैं ब्लॉक, कि इससे थोड़ा ऊपर लेवल पर रहेंगे प्रखंड ब्लॉक, और इससे थोड़ा ऊँचे रहेंगे विकास के लिए जिला पंचायत, जिला पंचायत। तो ये बलवंत राय मेहता समिति की जो रिपोर्ट थी, ये बलवंत राय मेहता समिति ने अपनी रिपोर्ट दी थी कि भाई इस प्रकार से होना चाहिए शासन। तो ग्राम पंचायत, ब्लॉक और प्रखंड, यानी कि ये लेवल था नीचे से ऊपर की ओर जाने के लिए। अच्छा जी, अब इससे आगे बात करेंगे पहले पॉइंट से कि भाई जब इसने अपनी ये रिपोर्ट दे दी, अब रिपोर्ट इसने जब अपनी दी थी तो वो सरकार ने कब एक्सेप्ट की थी, तो उन्नीस सौ सत्तावन में इसने अपनी रिपोर्ट दी थी, और एक वर्ष ही बाद ये सरकार ने कलेक्ट कर ली कि भाई ठीक है, देखा जाएगा इसके ऊपर विचार बना करके भाई ऐसा लागू करना है या नहीं करना है। तो पहला पॉइंट, बलवंत राय मेहता, बलवंत राय मेहता समिति की रिपोर्ट को रिपोर्ट को बलवंत राय मेहता समिति की रिपोर्ट को NDC NDC national development council, भारतीय विकास परिषद। पिछले वाली क्लास में मैं एनडीसी के बारे में करवा चुका हूँ कि भाई कब इसका गठन किया गया था और पहले इसमें जो है कितने मेंबर होते थे और बाद में इसके कितने मेंबर को शपथ दिलाई जाती है राष्ट्रीय विकास परिषद में और सुपर कैबिनेट किसको कहा जाता है। तो एनडीसी के बारे में पूरी चर्चा पीछे हो चुकी थी। तो एनडीसी के द्वारा स्वीकार किया गया, एनडीसी के द्वारा, एनडीसी के द्वारा स्वीकार किया गया। भाई जो राष्ट्रीय विकास परिषद है तो विकास परिषद के द्वारा इस बात को एक्सेप्ट कर लिया गया भाई ठीक है ये रिपोर्ट है, इस पर काम किया जाएगा। तो बलवंत राय मेहता समिति की रिपोर्ट को एनडीसी के द्वारा स्वीकार किया गया। अब दूसरा पॉइंट, राजस्थान राज्य, राजस्थान राज्य पंचायती राज अधिनियम, पंचायती राज अधिनियम को लागू करने वाला पहला राज्य था, पहला राज्य। तो राजस्थान पंचायती राज अधिनियम को लागू करने वाला पहला राज्य बना था। तीसरा, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ और राजस्थान राज्य पंचायती राज अधिनियम को लागू करने वाला पहला राज्य था। ये सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को लागू किया था। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर ज़िले से, नागौर ये डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान, नागौर राजस्थान, नागौर राजस्थान से पंच पंचायती राज को लागू किया गया। तो ये थे बलवंत राय मेहता साहब। इसने अपनी रिपोर्ट दे दी, इसलिए बस तरीके से कि भाई ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए कि ग्राम पंचायत होनी चाहिए, प्रखंड होने चाहिए, जिला पंचायत होनी चाहिए और सरकार के द्वारा रिपोर्ट को स्वीकार भी कर लिया गया और लागू भी कर दिया गया। और सरकार सोचती है कि भाई जनता का विकास ज़्यादा से ज़्यादा कैसे हो और इसमें भी कुछ बेहतर तलाशने की कोशिश की जाए कि भाई इसमें भी कुछ ऐसा काम हो कि और ज़्यादा विकास हो और किसी दूसरी समिति के द्वारा कोई और सर्वे कराया जाए, कोई और बात वो अपनी रिपोर्ट में देगा तो उसको हम देखेंगे कि लागू करना है या नहीं करना है। तो जब ये बलवंत राय मेहता समिति ने अपनी रिपोर्ट दे दी और सरकार ने एक्सेप्ट भी कर ली, फिर दोबारा से समिति बनवाई गई एक बार फिर दोबारा से, तो वो गठित की थी उन्नीस सौ सतहत्तर में मोरारजी देसाई, उन्नीस सौ सतहत्तर में। तो ये थी तुम्हारी अशोक मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, अशोक मेहता समिति। तो अशोक मेहता समिति गठित की गई थी। ये अशोक मेहता जो थे, ये इकोनॉमिस्ट थे उस टाइम पर। तो गठन इसका और रिपोर्ट, तो इसका गठन 1977 में किया गया था, 1977 में, और इसने अपनी रिपोर्ट एक साल बाद दी थी 1978 में। इसने क्या सुझाव दिए थे कि भाई कैसा होना चाहिए, व्यवस्था कैसी बनाई जानी चाहिए। तो इसने चार व्यवस्थाएँ बताई थी कि भाई इस प्रकार से होना चाहिए। चौथी, तो पहला इसने कहा था उसी की तरह कि भाई सबसे निचले लेवल पर ग्राम पंचायत होनी चाहिए, उससे ऊपर पर ब्लॉक पंचायत होनी चाहिए यानी कि प्रखंड होने चाहिए, और उससे ऊपर पर जिला होनी चाहिए। इसने स्टेट की बात और जोड़ दी कि भाई सबसे ऊँचे लेवल पर राज्य होना चाहिए यानी कि स्टेट होनी चाहिए। तो इसने पहले कहा था कि शुरू नंबर पर कौन होनी चाहिए, ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत। दूसरे होने चाहिए प्रखंड, ब्लॉक, तीसरे होने चाहिए जिला पंचायत, और चौथा होना चाहिए राज्य स्तर। यानी कि इतने तरीके से व्यवस्था होनी चाहिए जब अच्छा विकास होगा। ये अशोक मेहता समिति की रिपोर्ट थी। अशोक मेहता समिति गठन 1977, रिपोर्ट 1978 में। और ये इसने अपनी इसके बारे में ये जानकारी थी कि भाई इसने कहा था कि भाई ऐसी ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए। तीसरी, तो अशोक मेहता समिति, ओहो एक मिनट रुको भाई, ये लिख दिया है गलत, वन मिनट वन मिनट, ओहो एक मिनट भाई एक मिनट, हम्म एक मिनट एक मिनट, इसको रहने देते हैं, बस इसको नाम को चेंज कर लेते हैं भाई, सॉरी ये गलती के लिए। तो ये थी जी वी के कमेटी ने कहा था ये, ओहो भाई आज तो जी वी के कमेटी, जी वी के कमेटी गठन 1985 में और रिपोर्ट 1986 में। तो इसने ये बताई थी, कोई नहीं अशोक मेहता समिति को इसके बाद में लिख लेंगे भाई, गलती है माफी, माफी है गलती के लिए। पहला पॉइंट, तो जीवी की कमेटी जो आई थी इसका नाम था गणपति राव वेंकट, गणपति राव वेंकट। तो इसने क्या सुझाव दिए थे रिपोर्ट में? पहला पॉइंट इसने कहा था कि ग्राम पंचायतों को, ग्राम पंचायतों को ज्यादा आर्थिक संसाधन उपलब्ध कराए जाएं।
तो ग्राम पंचायतों को ज़्यादा आर्थिक संसाधन उपलब्ध कराए जाएँ, ये जीवी के कमेटी ने कहा था। दूसरा पॉइंट, ग्राम पंचायत स्तर पर, ग्राम पंचायत स्तर पर न्याय संसद होना चाहिए। तो ये कहा था इसने, ठीक है भाई। वो गलती हो गई थी भाई, क्या करें अब। तो ये जीवी के कमेटी थी। इससे आगे लिखो भैया, अब डालो अशोक मेहता समिति। हालाँकि अशोक मेहता इससे पहले आनी चाहिए थी, क्योंकि वो इससे पहले गठित हुई थी ना, अब ये बाद में लिखानी थी, नहीं फिर ये सब हटाना पड़ता, तो इसलिए मैंने वही एडजस्ट करा दिया है, ठीक है जी। तो अगली डालो अब, ये है अशोक मेहता समिति, इसका गठन और इसकी रिपोर्ट। अशोक मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, ये इकोनॉमिस्ट थे, इकोनॉमिस्ट। गठन 1977 में और रिपोर्ट 1978 में। इसने कैसी व्यवस्था दी थी कि भाई क्या होना चाहिए, इसने तो दो ही बताई थी, एक ग्राम और एक जिला पंचायत। इसने कहा था कि भाई ग्राम होने चाहिए, ग्राम पंचायत होनी चाहिए और पंचायत होनी चाहिए, जिला पंचायत। पहली, पहला कहा था इसने, पहला नीचे होनी चाहिए ग्राम पंचायत और ऊपरले लेवल पर होनी चाहिए ग्राम पंचायत से ऊपर जिला पंचायत।
तो इसने तो दो ही व्यवस्था बताई विकास के लिए कि भाई एक तो नीचे ग्राम पंचायत होनी चाहिए और ऊपर लेवल पर जिला पंचायत होनी चाहिए। तो ये अशोक मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति, जी वी के कमेटी। नेक्स्ट अगली। एल एम सिंघवी समिति। गठन और रिपोर्ट सेम उन्नीस सौ छियासी, रिपोर्ट उन्नीस सौ छियासी। तो एल एम सिंघवी समिति गठित की गई थी इसके बाद में। अब इससे आगे जो एक और गठित की गई थी वो थी पी के थुंगन समिति। पी के थुंगन समिति। तो पी के थुंगन समिति एक लिख लेना है इनके कितनी समिति अभी तक गठित की गई हैं। पहली बलवंत राय मेहता समिति। दूसरी जीवी के कमेटी। हालाँकि दूसरे पर तो अशोक मेहता समिति आनी चाहिए थी, लेकिन वो वहाँ पर गलती हो गई थी ना, तो सही करवाने में अब कोई नहीं है, दो ही लिख लो इसको, बस वो थोड़ा टाइम का डिफरेंस है, वो एक क्रम में हो जाता जब जब ये एक क्रम में हो जाता, अब ये ऊपर नीचे हो गया, कोई बात नहीं है। चौथी एल एम सिंघवी समिति। पांचवी ये है तुम्हारी पी के थुंगन समिति। तो इनके लिख लो गठन और रिपोर्ट। तो गठन इसका हुआ था 1988 में और रिजल्ट नवासी में। तो इसने अपनी रिपोर्ट जो दी थी, पहली रिपोर्ट, पहली, तो पहला कहा था इसने पी के थुंगन समिति ने कि पंचायती राजों में यानी कि ग्राम पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया जाना चाहिए। तो ग्राम पंचायतों को, ग्राम पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया जाए। भाई संवैधानिक दर्जा तो अभी नहीं दिया गया है। संवैधानिक दर्जा इनको भाई एक तो इनके संशोधन थे, एक संशोधन तिहत्तरवा के द्वारा किया गया ग्राम पंचायत का था, ये ग्राम पंचायत का। चौहत्तरवा जो किया था वो नगर पालिकाओं के लिए किया था कि नगर पालिकाओं के क्या अधिकार होंगे, क्या शक्तियाँ होंगी। तो इस प्रकार से ये थे 1992 में दोनों संशोधन कर दिए। लेकिन इनको संवैधानिक दर्जा जो मिला था भाई ये तो संशोधन थे, सरकार ने कर दिए, और संवैधानिक दर्जा भी तो होना चाहिए। तो इनको संवैधानिक दर्जा था चौबीस चार उन्नीस सौ तिरानवे को, एक साल बाद, यानी कि 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को संवैधानिक दर्जा इनको दिया गया। और ये जो पी के थुंगन समिति थी ये पहले की थी, तो ये बोल रही थी कि इनको संवैधानिक दर्जा दिया जाना चाहिए।
पहला, दूसरा पॉइंट भाई ग्राम पंचायतों की बोल दी, अब नगर पालिकाओं को कि नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा दिया जाए, संवैधानिक दर्जा दिया जाए। तो ये बात कही थी पी के थुंगन समिति ने। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट इसमें मत लिखो, इसको, इसको लिखो तुम ऊपर ही। ये तिहत्तरवां संशोधन था उन्नीस सौ बानवे में, इसमें उनतीस विषय हैं, इसमें उनतीस विषय थे। भाई जब ये संशोधन किया था तो उनके अधिकार, उनकी शक्तियाँ, उनके प्राधिकार क्या थे, तो ऐसे इनके उनतीस विषय थे। तिहत्तरवें संशोधन में जब किए गए थे वो, तो उनतीस विषयों पर उनके अधिकार वगैरह थे। तो इसमें, इसमें कितने थे? इसमें थे अठारह विषय। कौन से में? नगर पालिकाओं वाले में, तो अठारह विषय। अब ये कौन से विषय थे, जब इसके बाद में क्लास प्रैक्टिस सेक्शन वाली होगी तो उसमें बताएँगे कि भाई कौन कौन से विषय थे, क्वेश्चन में बताएँगे उनको। तो ये तुम्हारी Local Government में भी ग्रामीणों के ऊपर। अब एक काम और करते हैं इसमें पॉइंट वाइज, तो पहले पॉइंट में लिखो पंचायतों में, पंचायतों में महिलाओं को वन थर्ड आरक्षण होगा चुनाव लड़ने के लिए, सीट जो आती हैं महिलाओं को आरक्षण रहेगा, आरक्षण रहेगा। तो इसमें एक तो पंचायत में महिलाओं को, अब ये बात याद रखनी है, ये पी के थुंगन समिति से अलग है, तीन पॉइंट जो मैं ये लिखवा रहा हूँ, ये पॉइंट अलग थे। पी के थुंगन समिति जो गठित की गई थी 1988 में, रिपोर्ट उन्नीस सौ नवासी में, उसने दो पॉइंट बताए थे। अब ये जो नीचे के तीन पॉइंट है, इनको मैं अलग लिखा रहा हूँ, ये अलग पॉइंट है कि पंचायत में सीटों का आरक्षण कैसे होता है। पंचायत में सीटों का आरक्षण। दूसरा पॉइंट, भाई एक बट्टे तीन महिलाओं के लिए आरक्षित रहेंगे। दूसरा, पंचायतों में सीटों में, पंचायतों की सीटों में एस सी एस टी को आरक्षण रहेगा। तीसरा पॉइंट, पंचायतों की सीटों में, पंचायतों की सीटों में वन थर्ड महिलाओं को रहेंगे तथा तथा चक्रीय क्रम में, चक्रीय क्रम में सीट आवंटित की जाएँगी। भाई चक्रीय क्रम ऐसा होता है कि मान लो एक गाँव है, कोई भी गाँव हो सकता है भाई आपका, तो उस गाँव में एक बार तो महिला की सीट आ जाती है कि भाई अब की बार बोल रहे हैं कि भाई सीट महिलाओं में चली गई, कभी वो जनरल में चली जाती है, कभी वो ओबीसी में चली जाती है और कभी वो एससी एसटी में चली जाती है। तो ये जो क्रम होता है ये चक्रीय क्रम होता है, यानी कि सीट जो आवंटित की जाती है महिलाओं को, एससी एसटी को, जनरल को या ओबीसी को, तो ये चक्रीय क्रम में इनको दिया जाता है कि भाई एक वन थर्ड आरक्षण महिलाओं के लिए रहेगा, पंचायत सीटों में एससी एसटी का आरक्षण रहेगा और जो सीटें आवंटित की जाएँगी वो चक्रीय क्रम में आवंटित की जाएँगी। तो ये तुम्हारा ग्राम पंचायतों के ऊपर था। अब बात करते हैं नगर पालिकाओं की, कि नगर पालिकाओं में कैसी विशेषता होती है।
लिखो भाई, इसमें पहला एक काम करते हैं भाई, इसमें ज्यादा मैटर था तो वो ज्यादा लिखाना पड़ा, इसमें थोड़ा ही है, इसमें ज्यादा कुछ नहीं है ऐसा। तो इसमें एक पॉइंट पहले से लिखना कि एक तो जो शहरी क्षेत्रों में पंचायत होती है वो कैसी कैसी होती है, और डायरेक्ट चुनाव इसका होता है, डायरेक्ट इसका भी होता है, डायरेक्ट इसका भी होता है, और दोनों में एज के लिए 21 साल, सरपंच हो या फिर नगर पालिका अध्यक्ष हो, मेयर हो, पार्षद हो, कोई भी हो, तो 21 साल कम से कम एज। तो सबसे पहले जनता वोट देगी किस किस को, कहीं तो होते हैं मेयर, कहीं होते हैं ये पार्षद, और कहीं होते हैं म्युनिसिपैलिटी प्रेसिडेंट, इनको बोलते हैं नगर पालिका अध्यक्ष, नगर पालिका अध्यक्ष। इलेक्शन कार्यकाल 5 साल, 5 ईयर, कार्यकाल 5 साल, मेयर, पार्षद, म्युनिसिपैलिटी, एज 21 साल दोनों के लिए, यहां भी और यहां भी, एज 21 ईयर, एज 21 साल होनी चाहिए और कार्यकाल 5 साल होना चाहिए। और ये व्यवस्था होगी। संशोधन ये बता दिया है, ये नगर पालिकाओं का है, कब ऐड की गई थी, भाग कौन सा है, विषय इसमें कितने नगर पालिकाओं वाले में 18, और उनके संबंधित अनुच्छेद कौन से हैं। तो आगे दूसरे पॉइंट से, तो व्यवस्था इनकी कैसी होती है। एक तो होते हैं नगर पंचायत, एक होती है नगर पालिका, एक होती है नगर पालिका निगम। ये तीन व्यवस्थाएँ शहरी क्षेत्र में होती हैं। अब कैसे कैसे होती हैं कि नगर पंचायत जो होती हैं ये वैसी होती हैं कि जैसे जो कोई ग्रामीण एरिया है और वो शहरी एरिया में तब्दील हो रहा हो, यानी कि कोई ग्रामीण एरिया में परिवर्तन के साथ वो शहरी क्षेत्र में परिवर्तित हो रहा हो, तो ऐसा ग्रामीण क्षेत्र इसमें ऐसा ग्रामीण क्षेत्र ऐसा ग्रामीण क्षेत्र जो ग्रामीण से शहरी क्षेत्र में परिवर्तित हो रहा हो, तो ये नगर पंचायत। दूसरे ये कैसे होते हैं, जो क्षेत्र थोड़े शहरी या कस्बे हों और ये पूर्णतः शहरी होते हैं, जो क्षेत्र जो क्षेत्र पूर्णतः शहरी हों, तो जो क्षेत्र पूर्णतः शहरी हों वो होते हैं नगर पालिका निगम।
तो ये कंप्लीट है अब आपका, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। डायरेक्ट इलेक्शन होता है, ये बता दिया मैंने इसका। इलेक्शन कैसा होता है इनका, डायरेक्ट जनता वोट करती है इनको, लिख लो भैया। तीसरे पॉइंट में कोई नहीं, लिख ही लो तुम इसको। तीसरा पॉइंट, नगरपालिकाओं में अध्यक्ष अध्यक्ष प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा, ये तुम्हारा आर्टिकल है 243 the first के द्वारा चुने जाएँगे। तो ये कंप्लीट है ये अब आपका। Local Government के ऊपर था ये, स्थानीय शासन कैसे थे, क्या व्यवस्थाएँ थी, सब ये हो चुका है। आप लिख सकते हैं।
ठीक है, अब अगली जो क्लास रहेगी वो वित्त आयोग केंद्र का 280 और राज्य का वित्त आयोग 243 वन, एक तो इसके बारे में कराना है और दो ना तो तीन क्लास में ये कंप्लीट हो जाएगी। इससे आगे अगली क्लास फिर कराएँगे। धन्यवाद।